ओम शांति। 11 मई 2021 की साकार मुरली से Homework. आज की मुरली में बाबा ने कहा, मेरे साथ जाना है तो पूरा पवित्र बनना है। तो आज हम सारा दिन पवित्रता के ऊपर अटेंशन देंगे। तो पवित्रता में हम तीन बातें लेते हैं। एक है चरित्र, दूसरा है हमारा कर्तव्य और तीसरा है हमारी स्थिति। चरित्र में हम निर्माण रहेंगे, अर्थात सारा दिन इस संस्कार को अब प्रैक्टिकल में यूज़ करेंगे, बोल में, कर्म में, निर्माण चित्त। दूसरा है कर्तव्य। जब हम कोई सेवा करते हैं, जब कोई कर्म करते हैं, संबंध में आते हैं, तो दूसरों को रिस्पेक्ट देते हुए निर्माण इस गुण को स्मृति में रखेंगे, दूसरों को आगे बढ़ाएंगे। तीसरा है स्थिति। तो स्थिति में आज सारा दिन स्मृति में रखेंगे निर्वाण स्थिति। तो निर्माण, निर्माण और निर्वाण। तो निर्वाण स्थिति के लिए आज हम बार-बार अभ्यास करेंगे। मैं आत्मा परम धाम निवासी हूँ। जिस धाम के हम हैं उस धाम में पवित्रता है, तो पवित्रता का गुण स्वतः ही इमर्ज होता जाएगा। तो बुद्धि की स्वच्छता के ऊपर अटेंशन रखेंगे और मन में कोई भी फीलिंग ना आए, इस पर अटेंशन रखेंगे। दूसरा, बाबा ने कहा कि तुम्हें सतयुग की आदि में आना है और सतयुग में ऊंच पद पाना है, तो तुम्हें और संग बुद्धि योग को तोड़ मेरे संग जोड़ना है। एक मेरी ही याद में रहना है और मेरी ही श्रीमत पर चलना है। तो आज हम चिंतन करेंगे कि मन का संग कहाँ कहाँ है। तो मन बातों के संग में भी जाता है, व्यक्तियों के संग में भी जाता है और पिछले संकल्पों के, पिछली हुई घटनाओं के संग में भी चला जाता है। तो संकल्पों का संग, बातों का संग, व्यक्तियों का संग और हमारी बुरी आदतों का संग, तो बहुत सारे संग है। तो इन सब संग से अपने आप को बचाकर अपना बुद्धि योग एक बाबा के साथ रखने के लिए सर्व संबंधों का रस एक बाप से लेना है और सर्व प्राप्तियों को इमर्ज करना है कि बाबा से मुझे क्या-क्या प्राप्तियां हो रही हैं। जब हम हमारा मन किसी से प्राप्ति हो रही है उसको याद करेगा तो इससे उससे प्यार भी होगा और याद भी नेचुरल हो जाएगी। तीसरा, आज बाबा ने कहा जो मैंने ज्ञान दिया है उस ज्ञान पर पूरा अटेंशन देना है और उस पढ़ाई को पढ़ना है। तो आज बाबा ने हमें तीसरा नेत्र दिया है। इस तीसरे नेत्र से हमें आदि मध्य अंत को स्मृति में रखते हुए सृष्टि चक्र को फिराना है। सृष्टि चक्र फिराते रहेंगे तो बुद्धि क्लियर रहेगी और मन एकाग्र होगा, तो बाबा की याद रहेगी, जिससे हमारी आत्मा से पापों की खाद निकलेगी। तो आज हम इन बातों को मुरली से धारणा में लाएंगे और बाबा से होने वाली, सतयुग में होने वाली प्राप्तियों को स्मृति में रखेंगे। ओम शांति।